अकाउंटिंग नो प्रॉब्लम मैं आपका स्वागत है मैं हूँ आर्टी टेली प्राइम की इस वीडियो सीरीज के आज के अध्याए में आप जानेंगे बैलें शीट क्या है और ट्रायल बैलेंस के आधार पर उसे कैसे बनाया जाता है इससे पहले वाली वीडियो में आपने देखा कि trading and profit and loss account क्या होता है और trial balance sheet के आधार पर उन्हें कैसे बनाया जाता है अब आगे बढ़ते हैं देखें, trial balance sheet में से जो खाते उठा कर हम trading and profit and loss account में ले गए हैं, वे सबी खाते सवाप्त हो गए हैं और अब हमारे पास सिर्फ assets और liabilities के खाते बचे हैं, इनका हमने एक नया trial balance बना लिया है आईए अब हम trial balance से एक-एक करके सभी खातों के balance balance sheet में लिख लेते हैं पर उससे पहले हम balance sheet की परिभाशा भी देख लेते हैं balance sheet एक निश्चित तारीख को तयार किया जाने वाला ऐसा statement है जिसमें एक और व्यावसाय की पूंजी यानि capital और दायत्वों यानि liabilities को तथा दूसरी और संपत्तियों यानि assets को एक निश्चित प्रारूप और क्रम में दर्शाया जाता है इसे प्रायव वर्ष समाप्ति पर बनाया जाता है आईए हम इसके कुछ मुख्य बातें समझ लेते हैं अभी तक हम जहां भी काम कर रहे थे वहाँ debit और credit ऊपर लिखा होता था पर balance sheet में इस तरह नहीं लिखा जाता है इसमें left side में liabilities के सभी खाते और right side में assets के सभी खाते एक निश्यत क्रम में लिखे जाते हैं आईए अब हम trial balance से एक एक करके सभी खातों के balance balance sheet में लिख लेते हैं कि अप्यान आईए आईए झाल झाल ये देखिये हमने ट्रायल बैलेंस से सब भी खातों के बैलेंस ले लिये हैं आईए अब चिठा यानि बैलेंस शीट देख लेते हैं इस बैलेंस शीट से हमें अपनी पूरी आर्थिक स्थिती के जानकारी प्राप्त हो रही है जैसे हमें किसे क्या देना है, किसे क्या लेना है और वर्तमान में हमारी पूंजी बढ़कर या घटकर अब कितनी है टेली में अब ना तो हमें खातों को क्रमानुसार लिखना होता है और ना ही बैलेंशीट बनानी होती है टेली ये काम अपने आप करके हमें दे दिता है इस वीडियो सिरीज के प्रारंब से लेकर अभी तक की वीडियोस में हमने देखा कि मैनुवल अकाउंटिंग किस तरह होती थी और अब टेली ने उसे कितना असान कर दिया है साल भर टेली में सिर्फ वाउचर एंट्री करो और साल के आखिर में ट्रेडिंग और प्रॉफिट और लॉज से समबंदित कुछ एंट्रीज करो शेश सभी काम अपने आप हो जाते हैं इसी के साथ टेली हमें वेबसाइक को अच्छे से चलाने के लिए अनेक रिपोर्ट्स भी प्रदान करती है साथ ही टेली में ये सुथा भी है कि हम जब चाहें तब हमारा प्रॉफिट और लॉस स्टेट्मेंट रुबलेंशी देख सकते हैं इस वीडियो के बाद वाली वीडियो से हम टेली में काम करना शुरू करेंगे